गुजरात पर होगा राजस्थान का हल्ला बोल राहुल के बाद हार्दिक पर होगा करारा प्रहाद आई पील में पहली बार आपके सामने राजस्थान गुजरात पेस अटाक से होगा बल्लेबाजों का सामना हार्दिक पंडिया की गुजरात टाइटन्स और संजू सैमसं की कप्तानी बाली राजस्थान गुजरात के बीच मुकाबला दिल्चस्थ होने की उम्मीद है इस मैच में दोनों टीमों के पास पैना गेनबासी अटाक है से शुरू होगा गुजरात के कप्तान हार्दिक पंडिया आई पील के इस सीजन में बतोर कप्तान मैदान में बेहत पॉजटिव नजर आ रहे हैं लिहाजा हार्दिक पंडिया की अभवाई वाली गुजरात टाइटन्स अपने पांच कोई मुकाबले में राजस्थान के खिलाग जीत दर्ज कर अपनी लह वापिस पाना चाहेगी गुजरात बल्लेबाजी में अपनी युआ सलामी बल्लेबाज शुबमन गिल पर काफी निर पर है गिल शांदार पॉम में चल रहे हैं तो वहीं मैठ्यू वेट रंज उटाने में जूज रहे हैं जबकि डेविड मिलर का धमाल दिखाना बाकी है नए खिलाड़ी अभिनाव मनुहर और बी साइज सुदर्शन को अधिक जम्मेदारी से खेलना होगा राहुल तेवतिया फिनिशर की अपनी भूमी का गाल लुट्व उटाते दिख रहे हैं हाला कि हैदराबाद के खिलाफ आखिरी मैच में वो खास कमाल नहीं दिखा पाए बात अगर गुजराद के गेनबाजी की करें तो वो काफी मजबूत हैं तेज गेनबाजी में लौकी फाग्यूसन है इसके अलावा मुहम्मद शमी और पंडिया सभी विकट जटकने वाले गेनबाज हैं जो विरोधी टीम को दबाओ में रख सकते हैं राशिद खान सबसे केफाईदी गेनबाज रहे हैं अब ये देखना दिल्चस्थ होगा कि गुजरात के गेनबाज आरार के खिलाफ किस तरह प्लानिंग करते हैं राजस्थान के पास विसपोटक जोस बटलर, शिम्रोन हिटमायर और सैमसन के अलावा प्रतभशाली देव दत पटिक्कल शामिल हैं बात अगर राजस्थान की गेनबाजी की करें तो उनके पास ट्रेंट पोल, कुलदीब सेन रहेंगे स्पिन की जिम्मेदारी आर अश्विन और युजवेंद्र चहल के कंधों पर रहेगी इस टोनामेंट में दोनों टीमों ने टीम मैच जीते हैं और एक में उन्हें हार मिली है लेकिन राजस्थान रॉयल्स की टीम अपने बहतर नेट रन रेट की वज़ह से कॉइंट स्टेवल में टॉप पर वर करार है संजू सैंसन ने पहले आई पील की नई टीम लखनों को हराया और अब उनकी नजर दूसरी नई टीम गुजरात को हराने पर होगी लेकिन उसके लिए टीम को हारदिक के चुनोतियों से पार पाना होगा